अब बहन जी जनता की नब्ज को टटोलने में फेल हो गई। बहन जी उसी पैटर्न पर चल रही है। वो दिल्ली का कौन रहेगा, वो क्या कहते हैं प्रभारी, वही रहेगा जिसकी पिटाई भी हो चुकी। गलत तो नहीं मैं बोल रहा हूं, वही रहेगा जिसके लूटने का प्रमाण मिल चुका, वही रहेगा जो टिकट बार बार बेच रहा, वही रहेगा जो कभी मार्केट में काम ही नहीं करता, जब चुनाव आता सिर्फ टिकट कौन लेगा यही ढूंढता रहता। वह ऐसे पार्टी चलती है क्या? वो चुनाव लड़े तो बी टीम नहीं, और बहन जी लड़े या ओवैसी साहब लड़े तो बी टीम हो जाए। तो ये बहन जी को नेतृत्व करना था पूरे देश का, बहन जी चूकी है, मैं कहूंगा इस बात को। बेशक बसपाइयों को बात मेरी बुरी लगे तो कोई पता नहीं कौन आदमी पीछे है, कौन है जो बहन जी को दिग्भ्रमित कर रहा है।
दोस्तों नमस्कार, मैं विकास, आप देख रहे हैं Justice TV India और एक बार फिर से हाफिज गुलाम सरवर जी मेरे साथ मौजूद हैं। आज चर्चा करेंगे हम बहुजन समाज पार्टी के बारे में, बहुजन राजनीति के बारे में, जो कि अभी 2024 के इलेक्शन के बाद लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं। और जो गठबंधन बने थे तमाम, चाहे वो इंडिया गठबंधन हो या एनडीए गठबंधन हो, तो लोगों का ऐसा मानना है कि इंडिया गठबंधन जो है वो सारा दलितों का, मुस्लिमों का वोट ले गई और जो उस पर आधारित पार्टियां थी, दलित राजनीति से आधारित जो पार्टियां थी जैसे बीएसपी है, तो वो कहीं ना कहीं अब क्लीन स्वीप हो गई है। क्या कहेंगे सर, जो अभी वर्तमान में बहुजन राजनीति को लेकर जो तमाम हलचलें हैं, बहन जी का भी नाम आता है, और कैसे देख रहे हैं इसको आप?
देखिए, एक बात समझनी होगी जो भी राजनीति करते हैं। बहन जी तो बड़ी परिपक्व नेता हैं, चार चार बार उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री रही, साहब कांशीराम जी के साथ काम करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। बड़े माने दूर दृष्टि थे साहब कांशीराम के, बहुत पहले भांप लेते थे ऐसा हो सकता है, और वो कहते भी थे कि चुनाव ऐसे ऐसे लड़ा जाता है, और उन्होंने करके दिखाया भी था। अपने जीवन में ही उन्होंने सब कुछ दिखा दिया, मुख्यमंत्री बनाकर दिखा दिया। अब बहन जी जनता की नब्ज को टटोलने में फेल हो गई। जनता में एक माइंडसेट बनाया गया है कि हर हाल में आपको ए और बी तय करना, सी और डी ऑप्शन नहीं। यदि हम पॉलिटिक्स करते हैं तो हमारी राजनीति में हमारा जो परंपरागत मतदाता है, जो ट्रेडिशनल वोटर है, कोर वोटर हमारा, वो ए को पसंद कर रहा है या बी को पसंद कर रहा है, उस जिसको हमारा वोटर पसंद कर रहा है हमको उससे ही तालमेल बैठाकर उसी में एडजस्ट करना चाहिए। इस बार भी ए और बी में एनडीए और इंडिया था, दो ही गठबंधन था। तीसरे को बहुत कम तवज्जो भारत में मिला, कहीं कहीं अब जैसे पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी सत्ता में थी और ममता बनर्जी भी एक दबंग लेडी है, उनका भी लंबा अनुभव है, तो वो सी ऑप्शन पर अपनी गाड़ी निकाल ले गई। लेकिन जस्ट पश्चिम बंगाल से सटा हुआ उड़ीसा था और बीजू पटनायक किसी के साथ नहीं थे, ना ए में थे ना बी में थे, ना इंडिया में थे ना एनडीए में थे। अंजाम तो आपने देख ही लिया बीजू पटनायक का। और बीजू पटनायक नहीं, एक और उभरता हुआ नाम आंध्र प्रदेश का था, वो था वाईएसआर कांग्रेस, ठीक है, उभरता हुआ नौजवान, लेकिन ना वो एनडीए में था ना इंडिया में था। नतीजा क्या हुआ वो आपने भी देख लिया, सारे भारत के लोगों ने देख लिया। और जो एनडीए के साथ थे चंद्रबाबू नायडू, देखिए वो सत्ता पे आ गए। इसको समझना है, अधिकांश जगहों पर ए और बी में ही फैसले हुए हैं, सी और डी को तवज्जो नहीं मिला है। बहन जी इस बात को भांपने में विफल हो गई। बहन जी ने सी भी जो बनाया, वो बच्चा जो पहले दूसरे क्लास वाला लिखता है ना, टेढ़ा मेढ़ा, ममता बनर्जी की तरह सी नहीं बनाया। मैं चुनाव पूर्व कई बार आग्रह किया था बहन जी से सोशल मीडिया के माध्यम से, हालाँकि बहुजन समाज पार्टी के कुछ जिम्मेदारों से भी मैंने मुलाकात की थी, लेकिन मुझे लगता है कि संदेश बहन जी तक शायद नहीं पहुँचा। मैंने आग्रह किया था कि यदि आप एनडीए में नहीं जाना चाहती और इंडिया में नहीं जाना चाहती तो भी हम जैसे लोग आपके साथ हैं, लेकिन शर्त शर्त है कि तीसरा जो विकल्प आप देंगे वो सशक्त विकल्प देंगे जिसको जनता स्वीकार कर ले, कम से कम आपके वोटर स्वीकार कर लें। जैसे पीस पार्टी के साथ उन, उसको उनको तालमेल कर लेना चाहिए था, एमआईएम के साथ कर लेना चाहिए था। और ये जो उभरता हुआ एक नौजवान नगीना से जीता है चंद्रशेखर, अगर बहन जी चाहती, ये गेम हो, पॉलिटिक्स में गेम होता है, बहन जी सिर्फ अपने प्रत्याशी को विड्रॉ करवा लेती है, नगीना से बीएसपी चुनाव नहीं लड़ेगी, खाली इतना बोल देती, एक मैसेज जाता कि बहन जी ने सपोर्ट कर दिया, तो उनके दूसरे समर्थक जो थे वो फिर लौट के इधर आते। आप समझ रहे हैं बात की नहीं बात? इस तरह से और छोटी छोटी पार्टियाँ थी। मौर्य जी इधर उधर से उछल कूद के परेशान हो गए थे, सब लोग जानते हैं। मौर्य जी हैं तो उसी बसपा के प्रोडक्ट ना। बहन जी ने मौर्य जी को बड़ी ज़िम्मेदारी दे रखी थी अपने मंत्रिमंडल में, ये भी आपको पता है। बसपा में कद्दावर नेता की हैसियत से मौर्य जी पहना जाने जाते थे। ठीक है, वो उछल कूद के भाजपा गए, सपा गए, लेकिन लौट के बुद्धू घर को आए, वो अपने जगह पर लगभग लगभग वो आ चुके थे। बहन जी अगर थोड़ा सा, मतलब थोड़ा सा एक कदम आगे बढ़ जाती, किसी को भेज देती, बुलाओ यार कहाँ परेशान है मौर्य, आजा भाई तू भी। तो मौर्य जी अभी जिस जगह पे खड़े हैं उनको बहन जी जैसे नेतृत्व को की तलाश है, ये मैं बता रहा हूँ अंदर से।
तो कई और नेता, अभी देखिए ना राजभर कहां खड़े हैं, अब राजभर कहां खड़े हैं पता है आपको? मोदी योगी को के खिलाफ अभी उनका बयान आया ना, तो ए से भी गए, बी से भी गए, तो जाहिर सी बात है सी वाला ऑप्शन तलाशेंगे ना। तो बहन जी के अलावा कोई मजबूत लीडर है क्या? कोई नहीं है ना। राजभर भी बसपाई है, ये आपको पता होना चाहिए। सरोज भी बसपाई है, और कितनी पार्टियां छोटी छोटी है जो बसपा से निकल के बनी। बहन जी को सबको समेटना चाहिए था, तो समाज में एक मैसेज जाता, अरे भैया ये तीसरा जो मोर्चा है ये बड़ा कड़क मोर्चा है और ये निमट लेगा। जो ये मैसेज जाता तो अधिकांश वो जो मूल्यवासियों का वोट है, जो वो दलित और मुस्लिम कॉम्बिनेशन कहलाता है, ये इनकी तरफ आ जाता और आठ दस पंद्रह सीट आराम से निकल सकता था। लेकिन बहन जी ने इस बात को नकारा या नब्ज टटोलने में फेल हो गई, जिसका खमियाजा बसपा को भुगतना पड़ा। लेकिन अभी भी मायूस होने की जरूरत नहीं है, अभी भी निराश होने की जरूरत नहीं। आज मैं माइक पर कह रहा हूं, कैमरे पर दावे से आपके, आज अगर बहन जी ये फैसला ले लेती हैं कि वो जो तमाम बिखरा हुआ मेरा परिवार है, किसी भी कारणवश वो हमसे दूर चला गया है, हम उसे जोड़ लें। एक बात। दूसरी बात कि युवा नेतृत्व जो अब मैदान में आ रहा, जिसके अंदर संघर्ष करने और जिसके अंदर माने सामाजिक लड़ाइयों को लड़ने और मुद्दों पर जिसकी पकड़ और बोलने की सलाहियत, ऐसे जो नौजवान तमाम बसपा माइंड के या अंबेडकरवादी जो मार्केट में आ रहे हैं, अगर बहन जी इनको भी जमा करना शुरू कर दें तो पार्टी उठ जाएगी। लेकिन बहन जी उसी पैटर्न पर चल रही है। वो दिल्ली का कौन रहेगा, वो क्या कहते हैं प्रभारी, वही रहेगा जिसकी पिटाई भी हो चुकी। गलत तो नहीं मैं बोल रहा हूं। वही रहेगा जिसके लूटने का प्रमाण मिल चुका, वही रहेगा जो टिकट बार बार बेच रहा, वही रहेगा जो कभी मार्केट में काम ही नहीं करता, जब चुनाव आता सिर्फ टिकट कौन लेगा यही ढूंढता रहता। भाई ऐसे पार्टी चलती है क्या? पार्टी प्रभारी उसको कहते हैं कि एक एक विधानसभा में वो टीम खड़ी करे, और टीम ऐसी कि अगर सामाजिक मुद्दे आ जाए तो वो टीम हिला के रख दे दिल्ली को, और दिल्ली में जो चलने वाली सरकार है उसको भी जाए संदेश और जनता को भी संदेश जाए कि बसपा को हल्के में ना लेना भाई। लेकिन आज तो संदेश यही है कि बसपा है ही नहीं, दस झंडा लेके पहुंच जाते हैं कहीं भी। अभी आपने देखा होगा यूनिवर्सिटी में चल रहा था आंदोलन डॉक्टर रितु का, बसपा के लोग पहुंच जाते थे सौ पचास, उसी में प्रदेश अध्यक्ष भी हैं और प्रभारी भी हैं, प्रवक्ता भी हैं, सब हैं, यानी कुल मिला के वही कुंबा। ये काम नहीं होने वाला। आपको नई टीम, एनर्जेटिक यूथ, ये माने ऊर्जावान युवा, लड़ाकू विमान जिसको बोलते हैं, जेट फाइटर, वो आपको जमा करना पड़ेगा। क्योंकि अब चुनौतियां वो साहब वाला युग अलग था कि भूखे भी लोग चलते थे, उनके मन में समाज के प्रति ऐसी भावना होती थी कि ना भाई भूखे रहेंगे, चूड़ा खा लेंगे, मूढ़ी खा लेंगे, सत्तू फांक लेंगे, किसी के घर मांग के रोटी खा के पानी पी लेंगे, लेकिन काम करेंगे जाकर समाज को। अब वो बात नहीं है साहब, लोग होटल में खाना खाना चाहते हैं, तीन बार चाय, चार बार गुटखा, पांच बार पानी का बोतल, मैं ये है ना, आरामदेह रुकने की जगह, आरामदेह चलने की गाड़ी। तो युग बदल गया, सोच बदल गया। तो आप साहब के उस जमाने की तुलना यहां नहीं कर सकते हैं। ये तुलनात्मक परिवर्तन आया है समय के साथ। देखिए नोकिया मोबाइल बड़ा मजबूत मोबाइल था, मार्केट से आउट है। क्यों आउट है? कि जो डिमांड्स हैं उस पर वो खड़ा नहीं उतर रहा, उसकी मजबूती में कोई कमी नहीं है, लेकिन डिमांड्स पर खड़ा नहीं उतर रहा। तो बसपा नोकिया है, है तो बहुत मजबूत, उसूलों की पार्टी है, सिद्धांत की पार्टी है, लेकिन वो मार्केट में जो डिमांड्स हैं वो आप पूरा नहीं कर पा रहे हैं।
लेकिन लगातार हाफिज साहब ये लोग जो इल्जाम लगाते हैं बसपा पे कि वे बी टीम है, इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए ये बी सी से तो हम थके हुए हैं। हाँ। ये B team Owaisi B team है, बसपा बी टीम है, फलां बी टीम है। अच्छा एक बात बताइए, पंजाब में आम आदमी पार्टी कौन सी टीम है, कांग्रेस कौन सी टीम है? क्योंकि दोनों अलग अलग लड़ी ना, दोनों अपने आप को सेकुलर कहती है ना। शिरोमणि अकाली दल कौन सी टीम है, और गुजरात में आम आदमी पार्टी जाके चुनाव लड़ी, वो कौन सी टीम थी, किसका वोट काट रही थी? मध्य प्रदेश में अगर आम आदमी पार्टी लड़ती है तो वो बी टीम नहीं होती है, बसपा लड़ती है। बसपा तो वहां सांसद भी जिता चुकी है, बसपा विधायक भी जिता चुकी है मध्य प्रदेश में। बसपा लड़े तो बी टीम, आम आदमी पार्टी लड़े तो ए टीम। केजरीवाल वाराणसी चले गए थे लड़ने 2014 में, याद है ना आपको? तो वो बी टीम बन के गए थे या ए टीम बन के गए थे? मतलब ये ये कोई पैमाना ही नहीं है। आज आम आदमी पार्टी या दूसरी उभरती हुई कोई भी पार्टी तमाम राज्यों में जाके चुनाव लड़ रही है, सैकड़ों पार्टियां हैं, उनके झंडे हैं, उनके कार्यक्रम हैं, उनके कार्यालय हैं, उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। और हिस्सेदारी की बात जब आएगी तो ये बात आप यकीन कर लीजिए कि वो जो तीन परसेंट वाले लोग हैं और वो जो नौ परसेंट दस परसेंट वाले लोग हैं, उनके पेट में दर्द होने लगता है। और वो चुनाव लड़े तो बी टीम नहीं, और बहन जी लड़े या ओवैसी साहब लड़े तो बी टीम हो जाए, तो ये पैमाना चलता नहीं।
तो कहीं ना कहीं ये भ्रम की स्थिति है।
भ्रम नहीं है, समाज को दिग्भ्रमित करने का प्रयास केवल भाजपा की ओर से नहीं, कथित तौर पर सेकुलर पार्टियों की ओर से किया जाता है। सेकुलर पार्टियों का क्या, वो सोचते हैं मेरा कॉपीराइट, ये ब्लॉक जो है वो ऐसा रहे कि इस पर कोई सेंगमारी दूसरा न करे, आराम से आ, माई का नारा लगाया बिहार में तो यादव मुस्लिम मेरा हो गया, ठीक है, और फला का नारा लगाया तो फला मेरा हो गया। अरे भाई ये मेरा तेरा का क्या मतलब है? हम मतदाता हैं, हम तय करेंगे ना कौन सी पार्टी की नीति अच्छी है, पॉलिसी अच्छी है, नेता ईमानदार है, आ, किसके साथ हमारा भविष्य सुरक्षित है, ये तय करने नहीं दिया जाता। ये एक एक ब्लॉक अपना अपना बनाने में लगे हैं। अब उसमें जब सेंग मारी, अब ओवैसी साहब आते हैं, वो आरोप लगाते हैं मुसलमानों तुम्हारे सेकुलरिज्म के नाम पर कांग्रेस ने वोट लिया, सपा ने वोट लिया, आरजेडी ने वोट लिया, फला ने वोट लिया, इसलिए तुम्हारा काम तो किया ही नहीं, न नौकरी तुम्हें दी, न तुम्हारे तुम्हें शिक्षा दी, न सुरक्षा दिया, न सम्मान दिया, न अधिकार दिया, न भागीदारी दी, तो मैं आ रहा हूं। तो भाई इसी तरह से साहब कांशीराम आए थे मार्केट में, यही तो नारा साहब ने भी दिया था कि भाई वोट दलितों का, वोट हमारा राज तुम्हारा, नहीं चलेगा भाई, ये नारा था हमारा, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। तो ये नारा था हिस्सेदारी का। और हिस्सेदारी की बात जब आएगी तो ये बात आप यकीन कर लीजिए कि वो जो तीन परसेंट वाले लोग हैं और वो जो नौ परसेंट दस परसेंट वाले लोग हैं, उनके पेट में दर्द होने लगता है और वो फिर B team, C team, D team कहकर वो अपना कुंबा जमा करते हैं। सरकार जब भी बनी केंद्र में, मुख्य प्रधानमंत्री कोई भी रहा हो, चाबी जो है सत्ता की वो हमेशा ब्राह्मणों के पास रहा है। और आज भी लोग गलतफहमी में कि मोदी जी पिछड़े हैं, आज भी रिंग मास्टर कोई ब्राह्मण है, वो भी चितपावन ब्राह्मण है, जान लीजिए आप, वही रिंग मास्टर है। तो ये परिवर्तन तब आएगा जब विशुद्ध रूप से वो अंबेडकरवादी जो तपा तपाया है, जिसने माने पीड़ा को खुद झेला है, सामाजिक विषमताओं का जो स्वयं शिकार हुआ है, उसकी जब सरकार आएगी तब जाकर असली परिवर्तन आएगा। और वो अभी फिलहाल तो दिख नहीं रहा। बहन जी को नेतृत्व करना था पूरे देश का, बहन जी चूकी है, मैं कहूंगा इस बात को। बेशक बसपाइयों को बात मेरी बुरी लगे तो कोई बात नहीं, मैं कह नहीं सकता हूँ।
तो क्या चंद्रशेखर के आने से कुछ परिवर्तन होगा?
नहीं, कुछ परिवर्तन है। चंद्रशेखर मैच्योर्ड अभी नहीं, ये बात जान लीजिए आप। चंद्रशेखर अभी प्री मैच्योर्ड है, मैच्योर्ड नहीं है। और चंद्रशेखर से बहुत ज़्यादा उम्मीद बांध लेना ये आ, मुझे लगता है कि ये समय से पहले कुछ बोल देना कहलाएगा। बहन जी से उम्मीदें हैं, लेकिन अब बहन जी की आखिर मजबूरी क्या है, ये समाज के अंदर व्याकुलता बढ़ रही कि भाई आखिर कारण क्या है। बहन जी जो चुनौतियां हैं देश में, राजनीतिक चुनौतियां, उसको स्वीकार क्यों नहीं करती हैं और क्यों नहीं वो जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा क्यों नहीं कर पाती है, जो समाज चाहता है उस उम्मीदों पर वो खड़ा क्यों नहीं उतर पा रही, ये व्याकुलता है समाज में। और मैं सच बताऊं तो हम जैसे तमाम लोग यही बार बार कहते हैं कि बहन जी आखिर प्लान क्या बना रहे हैं, ये प्लान समझ में बात ठीक है, दूसरी पार्टी को पता चले न पता चले, लेकिन मुस्लिम वोटरों को, दलित वोटरों को तो पता चले कम से कम कि हम जिस पार्टी के लिए लड़ना मरना चाहते हैं। अब चुनाव खत्म हुआ, उन्होंने मुसलमानों को पर एक स्टेटमेंट दे दिया।
कि मुसलमानों को हमने इतना टिकट दिया, इतना ये दिया, इन्होंने वोट नहीं ये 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 राजनीति से बहुत परे बयान है, इससे नुकसान होता भविष्य में। भाई आपने टिकट दिया, वोट किसने दिया, नहीं दिया, वोट तो दलितों ने भी नहीं दिया। अगर दलित भी कंप्लीट वोट देते तो नौ प्रतिशत नहीं आता, और नौ प्रतिशत जो वोट है वो केवल दलितों का नहीं है आपके पास। जो मुस्लिम प्रत्याशी जहां जहां लड़े हैं, अमरोहा में जो लड़ा उसको जितना वोट है उसमें मुस्लिम वोट भी है, उसके खानदान का, उसके दोस्त का, यार का, और बसपा से जुड़े वैचारिक दृष्टिकोण से जुड़े लोगों का भी है। ये कह देना कि नहीं फलां ने वोट नहीं दिया या धोखा दिया या धोखेबाज है, उससे क्या होता है, भविष्य की राजनीति आपकी और कमजोर पड़ेगी। बहन जी से ऐसी उम्मीदें हम लोग कभी करते नहीं है, लेकिन पता नहीं कौन आदमी पीछे है, कौन है जो बहन जी को दिग्भ्रमित कर रहा है या पथ से भटका रहा है, इनसे गलत बयान दिलवा देता, गलत काम करवा देता है, गठबंधन में जाने नहीं देता, गठबंधन बनाने नहीं देता, पिछड़े लोगों को साथ में लाने नहीं देता, पार्टी का विस्तार करने नहीं देता, कार्यकर्ता सम्मेलन करने नहीं देता, कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ाने नहीं देता, झंडा डंडा लेकर चलने नहीं देता, किसी मुद्दे पर कुछ बोलने नहीं देता। आखिर ये कौन लोग हैं पर्दे के पीछे से, ये जानना बहुजन समाज को बहुत जरूरी है। लेकिन रहना देखिए बसपे के साथ होगा कल्याण, नई पार्टियां आती जाती रहेंगी, लेकिन बसपा बसपा है, बसपा को पुनर्जीवित करने की आवश्यकता है।
आकाश आनंद
नए लीडरशिप को आना चाहिए, आकाश आनंद को भी आना चाहिए आगे।
तो आकाश आकाश आनंद को कैसे देखें?
मैं यही तो आश्चर्य हुआ मुझे कि बहन जी ने लाया और फिर विड्रॉ कर लिया। आकाश आनंद की सारी जिम्मेदारी छीन ली गई, दिल्ली भेज दिया गया, चुनाव प्रचार से दूर कर दिया गया। ठीक है, युवा हैं, कहीं बोलने में जबान फिसली होगी, हम लोग का भी फिसल जाता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि सारी जिम्मेदारी से मुक्त कर दिया जाए अचानक। तो आकाश आनंद को जिम्मेदारी मिलनी चाहिए और आकाश आनंद जी से मैं कहूंगा कि समाज के बीच जाकर, समाज के प्रबुद्ध लोगों के बीच बैठकर, सामाजिक मुद्दों को समझकर, रणनीति बनाकर पार्टी को आगे लेकर आइए। पार्टी का भविष्य अभी अंधकार में नहीं है, पर यह है कि धूल गर्दे तो इस पर आ गए, झाड़ने की जरूरत है।
तो ये हाफिज गुलाम सरवर जी हमारे साथ थे, तमाम बातें आपने सुनी हैं। आपको क्या लगता है, अपनी राय कमेंट में ज़रूर दें, क्योंकि आपके कमेंट को तमाम लोग पढ़ते हैं और सच्चाई बाहर आती है। तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Justice TV India.